दोस्तों आज मैं आपको keyboard की छह न्यू सेटिंग के बारे में बताऊंगा, जो एक से बढ़कर एक सेटिंग है। सभी सेटिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल सेटिंग है। अगर आप एक एंड्रॉइड फोन यूज करते हैं तो आप keyboard से टाइपिंग तो जरूर करते होंगे। ऐसे में दोस्तों keyboard के जो लेटेस्ट फीचर्स है आपको पता होना चाहिए। तो अगर आप इन सेटिंग को सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए। साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख पाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो अभी फॉलो कर लीजिए। ये मैंने एक नया पेज क्रिएट किया है। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, वहां पर मैं एक्टिव रहता हूं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों बात करते हैं पहली सेटिंग की। दोस्तों लगभग सभी एंड्रॉइड फोन में गूगल का ही keyboard होता है जिसका नाम है Gboard। अगर आपके फोन में Gboard application नहीं है तो इसका डाउनलोड लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बात करते हैं पहली सेटिंग की। तो दोस्तों पहली सेटिंग की मदद से आप keyboard की मदद से किसी भी इमेज को डाउनलोड किए बिना कॉपी करके कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कई बार ऐसी हमें जरूरत पड़ जाती है, कोई इमेज हमें पसंद आ जाती है जिसे हमें व्हाट्सएप या फेसबुक पर कहीं पर भी शेयर करना होता है, तो पहले हम उसे डाउनलोड करते हैं, इसके बाद वो हमारे मोबाइल की गैलरी में सेव हो जाती है, वहां से हम उसे शेयर करते हैं। लेकिन दोस्तों आपको इतना लंबा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। आपको सिंपल इमेज को कॉपी करना है, वो आपके मोबाइल की गैलरी में डाउनलोड भी नहीं होगी और आप उसे कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं keyboard की मदद से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक इमेज है, तो इसे मुझे कॉपी करना है। पहले इसके लिए लॉन्ग प्रेस करना है इमेज के ऊपर। इसके बाद यहाँ पर कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको यहाँ पर कॉपी इमेज पर क्लिक कर देना है। तो अब ये इमेज कॉपी हो चुकी है। अब जहां भी आपको शेयर करना है वहां पर आपको keyboard को ओपन करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज दिखाई दे रही है और यहाँ पर लिखा हुआ है पेस्ट। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा देख सकते हैं इमेज यहाँ पर आ चुकी है। अब यहाँ पर मैं इसे शेयर कर देता हूं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आप keyboard की मदद से किसी भी इमेज को कॉपी करके शेयर कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी सेटिंग के लिए आपको जाना है keyboard की सेटिंग्स में। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी प्रेफरेंस, आपको इस सेटिंग पर क्लिक करना है। तो यहां पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी इमोजी फास्ट एक्सेस रॉ। आपको ये सेटिंग यहां से ऑन कर देना है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद दोस्तों क्या होगा, keyboard की होम स्क्रीन पर ऊपर में आपको यहां पर इमोजीज दिखाई देंगे। जो भी आपने रिसेंट इमोजी यूज किया है वो सभी यहां पर keyboard की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे, जिन पर क्लिक करके आप आसानी से शेयर कर सकते हैं। यानी कि आपको इमोजी शेयर करने के लिए इमोजी पर लॉन्ग प्रेस करने की जरूरत नहीं है, आप शॉर्टकट में ही इमोजी यहां पर यूज कर सकते हैं। अगर आपको और कुछ इमोजी यूज करना है तो यहां पर आपको इमोजी का आइकॉन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आपके और भी कई सारे इमोजी आ जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों इस सेटिंग की मदद से आप इमोजी ऐड कर सकते हैं, रिसेंट इमोजी ऐड कर सकते हैं keyboard की होम स्क्रीन पर।
अगर आपको ये नहीं चाहिए, यहाँ से हटाना है तो आपको इस तरह से स्वाइप करना है। यहाँ पर रिमूव रॉ का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है, यहाँ से सेटिंग को ऑफ कर देना है, तो ये यहाँ से हट जाएंगे। दोस्तों तीसरी सेटिंग की मदद से आप keyboard साउंड एनेबल कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं टाइपिंग कर रहा हूं तो साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, लेकिन अगर आप चाहते हैं जब भी आप टाइपिंग करें तो जो आप टाइप करेंगे उसका साउंड सुनाई दे, तो ऐसी सेटिंग आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पर आपको प्रेफरेंस में जाना है और यहाँ पर आपको नीचे आना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी साउंड ऑन की प्रेस, आपको ये सेटिंग ऑन कर देना है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद अगर आप टाइपिंग करेंगे तो आप सुन सकते हैं यहाँ पर आपको टाइपिंग साउंड सुनाई देगा, जो कि देखने में और सुनने में काफी ज्यादा अच्छा लगता है। दोस्तों तीसरी सेटिंग यूज करने के लिए आपको इमोजी के सेक्शन में चले जाना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे इमोजी है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप कोई भी स्माइली इमोजी यूज करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको keyboard उससे रिलेटेड स्टिकर भी सजेस्ट करेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जिन्हें आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कोई भी स्माइली इमोजी पर अगर क्लिक करेंगे तो उससे रिलेटेड जितने भी दोस्तों स्टिकर्स होंगे वो सभी आपके सामने आ जाएंगे, जिन्हें आसानी से आप यूज करके शेयर कर सकते हैं। तो ये भी दोस्तों keyboard के अंदर एक न्यू अपडेट आया है जिसे आप आसानी से यूज कर सकते हैं। दोस्तों पांचवी सेटिंग भी काफी ज्यादा यूजफुल सेटिंग है। अगर आप यहां पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहां पर keyboard के कई सारे यूजफुल फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अब हो सकता है इनमें से कोई फीचर आप बहुत ज्यादा यूज करते होंगे, जिन्हें यूज करने के लिए आपको पहले थ्री डॉट पर क्लिक करना है, उसके बाद यहां पर आपके फीचर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, यूज करने के लिए मिलेंगे। लेकिन दोस्तों आप चाहे तो इन फीचर्स को keyboard की होम स्क्रीन के ऊपर ऐड कर सकते हैं। आप शॉर्टकट में ही उसे यूज कर पाएंगे, आपको थ्री डॉट पर जाने की जरूरत नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो भी फीचर्स आप बहुत ज्यादा यूज करते हैं उस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। इस तरह से आपको उठाकर लेकर आना है और ऊपर लाकर छोड़ देना है। जैसे ही आप लाकर छोड़ेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रांसलेट का फीचर्स आ चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप कोई भी फीचर अगर यहाँ पर यूज करते हैं सबसे ज्यादा और आपको यूज करना है शॉर्टकट में keyboard की होम स्क्रीन पर, तो आपको उस पर क्या करना है, इस तरह से लॉन्ग प्रेस कर कर लेकर आना है। अगर आपको इसे हटाना है, कोई और यूज करना है, तो आपको इस तरह से लॉन्ग प्रेस कर कर ऊपर लेकर आना है, तो यहां से ये हट जाएगा और यहां पर ये आ जाएगा। दोस्तों आखिरी सेटिंग यूज करने के लिए आपको इमोजी वाले सेक्शन में चले जाना है। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पीपल वाला सेक्शन देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप किसी भी इमोजी पर लॉन्ग प्रेस करते हैं तो उससे रिलेटेड आपको अलग अलग डिजाइन में, अलग अलग कलर में, अलग अलग स्टाइल में और भी कई सारे इमोजी देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब दोस्तों ये जो फीचर है ये काम करता है सिर्फ पीपल वाले सेक्शन में। आप नीचे आएंगे यहाँ पर आप देखेंगे पीपल लिखा हुआ है। अब यहाँ पर जितने भी इमोजी है, अगर आप किसी पर भी लॉन्ग प्रेस करते हैं तो आपको अलग अलग कलर में, अलग अलग स्टाइल में कई सारे यहाँ पर इमोजीज देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। लॉन्ग प्रेस करना है, आप देख सकते हैं। तो ये थी दोस्तों keyboard की छह न्यू सेटिंग। कौन सी सेटिंग आपको सबसे ज्यादा पसंद आई है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, व्हाट्सएप फेसबुक पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख पाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.